नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Nameologybyneha channel में। यदि आज आप मेरे इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसको सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। और साथ ही साथ आप मुझे Instagram और Facebook पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है और आप सभी अपने सवाल मुझसे Instagram पर पूछ सकते हैं। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं NEELAM naam ki ladkiyon के बारे में, जिसकी रिक्वेस्ट ओम प्रकाश जी ने की है। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। आज के समय में प्रत्येक व्यक्ति अपने भविष्य में होने वाली घटनाओं के बारे में जानना चाहता है। आपको बता दें कि राशिफल भविष्य जानने का बहुत ही अच्छा माध्यम है। राशिफल की सहायता से आप यह अनुमान लगा सकते हैं कि आने वाला नया साल आपके लिए कैसा रहने वाला है। आप में से बहुत से लोग ऐसे होंगे जिन्हें अपने या किसी दूसरे के बारे में जानने की इच्छा ज़रूर होती होगी कि उस स्त्री या पुरुष का व्यक्तित्व व स्वभाव कैसा होगा। हमारे ज्योतिष में इससे संबंधित कई सारे उपाय बताए गए हैं, जिसे देखकर आप उस स्त्री या पुरुष के बारे में पता लगा सकते हैं कि वह व्यक्ति कैसा है, उसका स्वभाव कैसा है आदि। किसी भी इंसान के बारे में ये सारी बातें पता की जा सकती हैं उसके नाम के पहले अक्षर से। किसी व्यक्ति के जीवन में अक्षरों का बहुत प्रभाव पड़ता है। आइए NEELAM नाम के बारे में जानें। NEELAM नाम का मतलब, अगर आप अपने बच्चे का नाम NEELAM रखने की सोच रहे हैं तो पहले उसका मतलब जान लेना ज़रूरी है। आपको बता दें कि NEELAM का मतलब कीमती पत्थर होता है। NEELAM नाम रखने से आपका बच्चा भी इस नाम के मतलब की तरह व्यवहार करने लगता है। आपको बता दें कि अपने शिशु को NEELAM नाम देकर आप उसके जीवन में सकारात्मक संभावनाओं को बढ़ा सकते हैं। यह माना जाता है कि यदि आपका नाम NEELAM है और इसका अर्थ कीमती पत्थर है तो इसका गहरा प्रभाव व्यक्ति के स्वभाव पर भी पड़ता है। आपके द्वारा चुने जा रहे NEELAM नाम का इंग्लिश में मतलब है प्रीसियस स्टोन। NEELAM naam की राशि। NEELAM naam की राशि वृश्चिक होती है। बच्चे के जन्म के समय चांद जिस राशि व नक्षत्र भाग में होता है, उसी राशि व नक्षत्र से संबंधित अक्षर से बच्चे का नाम रखा जाता है। इस तरह अगर आपके बच्चे के जन्म के समय चांद वृश्चिक राशि के भाग में होता है तो इस राशि के अक्षर के अनुसार आपके बच्चे का नाम NEELAM रखा जा सकता है। वृश्चिक राशि का स्वामी ग्रह मंगल है। वृश्चिक राशि की NEELAM naam ki ladkiyon के आराध्य देव गणेश जी होते हैं। अनुराधा नक्षत्र के संबंधित अक्षर हैं ना, नी, नु, ने। इस नक्षत्र का स्वामी शनि और तारामंडल संख्या चार है। अनुराधा नक्षत्र का चिन्ह सूप या जलधारा है। NEELAM naam ki ladkiyon को शराब से दूर रहना चाहिए। NEELAM naam ki ladkiyan तनाव से जितना बचे इनका स्वास्थ्य उतना ही अच्छा होगा। NEELAM naam ki ladkiyon में अनुशासन और दूसरों में रुचि लेने जैसी खूबियां पाई जाती हैं। NEELAM नाम का शुभ अंक। NEELAM नाम का शुभ अंक पाँच है। मंगल का प्रभाव होने के कारण NEELAM naam ki ladkiyan जीवन में कभी हार नहीं मानती।
ये हर मुश्किल का डटकर सामना करती हैं। NEELAM नाम की महिलाओं को ज़िंदगी की शुरुआत में मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है, लेकिन मेहनत उन्हें सफलता तक ज़रूर पहुंचाती है। इस अंक से संबंधित NEELAM नाम की युवतियाँ साहसी होती हैं और इनमें नेतृत्व करने का गुण भी होता है। NEELAM नाम वाली महिला स्वभाव से क्रोधी होती हैं, ये किसी की बात नहीं सुनती। इन्हें अपनी शर्तों पर काम करना पसंद होता है। जिनका नाम NEELAM होता है वो अपनी मर्जी की मालिक होती हैं। जिनका नाम NEELAM होता है उनकी ज़िंदगी में पांच संख्या का बेहद महत्व होता है। ऐसी लड़कियां अपने जीवन में कई शुभ घटनाओं, सफलता और खुशी भरे पल को पांच संख्या से जुड़ा हुआ महसूस कर सकती हैं। NEELAM नाम का लकी नंबर पाँच इस नाम वाली लड़कियों के लिए उनकी ज़िंदगी में बेहद लकी साबित हो सकता है। कुल मिलाकर देखा जाए तो NEELAM नाम का लकी नंबर पाँच NEELAM नाम वाली लड़कियों को उनकी ज़िंदगी में कई खुशनुमा पल से जोड़ सकता है। NEELAM नाम का व्यक्तित्व और व्यवहार। NEELAM नाम की युवतियों की राशि वृश्चिक होती है। NEELAM नाम की लड़कियां आक्रामक स्वभाव और हमेशा दूसरों पर दबाव बनाए रखती हैं। इस राशि की महिलाएं हमेशा पहले अपने बारे में सोचती हैं। NEELAM नाम की महिलाएं ज़रूरत पर साथ देने वाली होती हैं। प्यार के रिश्ते निभाना इस राशि की महिलाओं को बहुत अच्छी तरह आता है। इस राशि से जुड़ी NEELAM नाम की महिलाएं जिस व्यक्ति पर भरोसा करती हैं उसके साथ निष्कपट होकर रिश्ते निभाती हैं, नहीं तो ये साथ छोड़ देती हैं। NEELAM नाम की लड़कियां बातचीत की बजाय आक्रामक तरीकों से काम लेना पसंद करती हैं। NEELAM नाम की महिलाएं स्वार्थी नहीं होती, लेकिन कुछ लोगों को लगता है कि ये सिर्फ खुद से मतलब रखती हैं। NEELAM नाम की लड़कियों को जीवन में कई बार कठिन समय का सामना करना पड़ता है। इनके कार्यों में बाधाएं आती हैं, आसानी से सफलता प्राप्त नहीं हो पाती है। जीवन में लगातार परेशानियों का सामना करते हुए NEELAM नाम की लड़कियां मजबूत और शक्तिशाली बन जाती हैं। ये अपने अनुभव के आधार पर समस्याओं को निपटा लेती हैं और आगे बढ़ जाती हैं। ये लड़कियां बहुत अच्छी मित्र भी होती हैं। ये लड़कियां बहुत अच्छी मित्र भी होती हैं। अपने मित्रों के लिए सदैव तत्पर रहती हैं और उनकी मदद करती रहती हैं। समय के साथ इनके व्यक्तित्व में आकर्षण बढ़ने लगता है और इस कारण इनकी ख्याति भी बढ़ती है। NEELAM नाम की लड़कियां बेहद ही स्वतंत्र विचारों वाली और मनमौजी होती हैं। इन्हें दिखावे पर बहुत यकीन होता है। ये कब क्या करेंगे इन्हें खुद भी पता नहीं होता है। इनका किसी से कोई लेना देना नहीं होता है। NEELAM नाम की लड़कियां अपनी ही धुन और दुनिया में मस्त रहने वाली होती हैं। इन लड़कियों को बिना मेहनत के हर चीज़ पाने की कामना रहती है।
NEELAM नाम की लड़कियां वैसे तो ऊपरी तौर पर शांत दिखाई देती हैं, लेकिन अंदर ही अंदर ये बेहद ही आक्रामक होती हैं। इनको अपनी आलोचना बर्दाश्त नहीं होती है। NEELAM naam ki ladkiyan ज़रूरत से ज़्यादा मुंहफट, स्वार्थी और घमंडी होती हैं। NEELAM naam ki ladkiyon के लिए प्रेम एक हिसाब किताब की तरह होता है। ये वही रिश्ता जोड़ती हैं जहां इनका फ़ायदा होता है। NEELAM naam ki ladkiyon का शुभ रंग उजला, लाल, चॉकलेट, नारंगी और पीला रंग। शुभ दिन मंगलवार का दिन। शुभ पत्थर मूंगा, लाभदायक और शुभ साबित होता है। तो दोस्तों, आपको मेरी बताई हुई जानकारी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और साथ ही साथ वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आपको मेरे चैनल पर आने वाली नई वीडियोस की जानकारी मिलती रहे। और साथ ही साथ आप मुझे Instagram और Facebook पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। और आप सभी अपने सवाल मुझसे Instagram पर पूछ सकते हैं। और यदि आप भी किसी नाम की वीडियो बनवाना चाहते हैं तो आप मुझे मेल कर सकते हैं। मेरी मेल आईडी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, या फिर आप मुझे Instagram पर मैसेज कर सकते हैं, जिसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। धन्यवाद।